लोग भी सोच रहे होंगे कि आज मैं कहाँ निकल पड़ी हूँ इतनी सुबह। और मौसम तो देख ही रहे हैं आप, इतना ठंड हो चुकी है कि मैं एकदम अपना पैक हो गई हूँ। क्योंकि आज मुझे जाना था एम्स, जहाँ से मेरा इलाज चल रहा है। अभी जो मेरा चेस्ट की प्रॉब्लम चल रही है उसके लिए मैं एम्स में डॉक्टर से दिखा रही हूँ। तो आज मुझे जाना था रिपोर्ट्स वगैरह लेके उनको दिखाना है और नेक्स्ट जो क्या वो लोग कहेंगे, कुछ चीज़ें अच्छी आई हैं कुछ बुरी आई हैं, तो सारी चीज़ें उनको दिखाना था। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो आज सारी चीज़ें आप लोगों के साथ बताऊँगी मैं कि मेरे रिपोर्ट्स में क्या थी, डॉक्टर ने मुझे क्या एडवाइस किया है, सब कुछ। तो बने रहिए मेरे साथ और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर मैं पहुँच गई थी मेट्रो और मैं अकेले ही गई हूँ आज, तो मेट्रो से ही जाती हूँ तो इज़ी रहता है आराम से, किसी को डिस्टर्ब नहीं किया है मैंने यहाँ पे। यहाँ मेट्रो पहुँचने के बाद पहुँच जाते हैं, ऑटो लेके हम जाते हैं राजकुमारी, एक बिल्डिंग है राजकुमारी, वहाँ ऑटो लेके जाना पड़ता है। तो यहाँ भी पहुँच गई थी, अच्छे से टोकन वगैरह लेके लाइन में नंबर आ गया था, डॉक्टर के पास भी चले गए थे। बहुत ही लंबा प्रोसीजर होता है, उसके बारे में भी मैं आप लोगों को सारी चीज़ें बताऊंगी, तो बने रहिए मेरे साथ एंड तक। यहाँ पहुँच गई हूँ और मेरा नंबर था सोलह, तो मैं अपने बारी का इंतज़ार कर रही थी। बहुत सारे लोग थे और बहुत ही अच्छे से नंबर आया, बहुत अच्छे से आया, साढ़े चार बजे नंबर आया और सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगी। अच्छे से काम वाम हो गया, सब कुछ हो गया और अब मैं चलती हूँ वापस। तो वापस ये देखिए एम्स का ही है, एम्स में अभी ये लग गए हैं, तो इससे भी नीचे ऊपर कर लेते हैं, कभी लिफ्ट से भी कर लेते हैं, कई बार लिफ्ट क्या होता है धोखा दे देता है, तो ये चीज़ें अच्छी लगती है। और आज तो मैंने ये कहा था कि आज लेट हो गया है तो अच्छे से ही लेट हो जाए, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे फ्री सेवा का भी आनंद लिया आज मैंने और आ गई मैं बाहर। मेन गेट तक ये गाड़ी छोड़ देती है फ्री में सभी को, और मेट्रो से फिर से मैं आ जाती हूँ घर। यहाँ पहुँच गई हूँ घर, गई थी समझ लो छः, तो आई हूँ छः, बारह घंटे हो गए। पूरा बारह घंटे की जर्नी जो है ना आप लोगों को बारह सेकंड का कुछ रिकॉर्ड किया होगा मैंने, तो वो भी शेयर करूँगी और आप लोगों को बताऊँगी। सबसे पहले ना थोड़ा सा चेंज कर लेती हूँ। छः बज गए हैं सच में। आपको मोबाइल रहता, मोबाइल है कन्या यहाँ पे, और बैग मेरा देखिए अभी वहीं पे पड़ा है। सब कुछ बताऊँगी आप लोगों को। कितना हो रहा है, सवा छः। एक तो वाले ने भी जाम लगा रखा था, समझ लो मेट्रो से आते आते आधा घंटा लग गया, पता नहीं कहाँ जागरण हो रहा है, घुमा घुमा के लाया, बहुत परेशान। ये अच्छा है कि जितना अल्ट्रासाउंड वाले ने यहाँ डरा दिया था ना, वहाँ उसने उतना डराया नहीं, थोड़ी सी ये अच्छी बात रही मेरे लिए। बाकी बहुत सारे टेस्ट हुए हैं, फिर से अभी आप लोगों को बताती हूँ, पहले चेंज कर लेती हूँ। और सबसे तगड़ी लगी है भूख। गुंजी डरा रही हो क्या? किसको डरा रही हो?
हम्म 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 हम्म। मैंने खा लिया है और किया है चेंज। बहुत राहत मिल गई, राहत मिल गई, राहत राहत। चाय चाय भाई, चाय चाय। नहीं, थोड़ी सी पी थी बेटा, बंद कर दूँगी धीरे धीरे। और यहाँ पर चाय वाय पीने के बाद थोड़ा सा आराम भी कर लिया मैंने और सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर तो करूँ कि मेरे साथ हुआ क्या आज। तो आज ना मैं गई एम्स, ऑल इंडिया मेडिकल, आपको भी पता है ये वहीं से मेरा इलाज चल रहा है। तो एम्स गई हूँ सुबह छः बजे और आज मौसम बहुत ठंडा था, आप लोग देख भी रहे होंगे कि कल से ही कोहरा कोहरा हो रहा है। अब फॉग है या पॉल्यूशन है, क्या है भगवान जाने क्या है, मगर ठंड हो गई है। दो दिन में ऐसी ठंड हो गई है कि हम लोगों ने कपड़े नहीं निकाले थे और अब लग रहा है कपड़े निकालने पड़ेंगे ठंड के। तो अभी घर में है हम लोग तो चल जा रहा है काम, बट पापा है, भाई है, गोलू बाहर आता जाता है, तो इन लोगों को अब ज़रूरत हो गई है ठंड की। तो आप लोगों ने अपने ठंड के कपड़े निकाले कि नहीं, ज़रूर बताइएगा। आज इस वीडियो में बताऊंगी कि <clears throat> पिछला भी मैंने आप लोगों को बताया था कि मेरे अल्ट्रासाउंड में प्रॉब्लम आ गई है। तो सच में अल्ट्रासाउंड में प्रॉब्लम बताया था मेरे को अल्ट्रासाउंड वाले डॉक्टर ने, मैंने अपनी तरफ से नहीं बोला था और वही चीज़ उन्होंने इग्नोर कर दी। ऑल इंडिया मेडिकल साइंस वाले डॉक्टर ने, आप ये सोचो, वो चीज़ इग्नोर कर दी, कहा कि कोई बात नहीं, ये सब ये ज़्यादा मैटर नहीं करता है अभी, जो आपका मेन है फेफड़े की प्रॉब्लम, सांस की प्रॉब्लम, लंग्स को देखना है हमें, और आपके सुन्न जो हो रखे पैर उस पर ध्यान देना है, वो फैटी लीवर है। तो अल्ट्रासाउंड में क्या था, मेरा फैटी लीवर हो गया था। तो ये सब नॉर्मल है आजकल, थोड़ा सा वज़न पे कंट्रोल करिए और वज़न पे भी काम करना है मुझे। वज़न पे क्या काम करना है बताओ ना, बैठे बैठे क्या ही करूँ। बट जुम्बा वुम्बा किया है, क्लास योगा करती हूँ, अब वॉक भी शुरू करूँगी। वॉक मैंने उनको यही बताया डॉक्टर को कि मैं वॉक नहीं कर पाती हूँ क्योंकि मेरे पैर सुन्न हैं और सुन्न की वजह से ना मुझे फील नहीं होता है ऊपर नीचे। कभी अगर नीचे देख के नहीं चलूँ तो अगर गड्ढा कहीं आ गया थोड़ा सा भी ऊपर नीचे इतना भी हो जाता है ना तो मैं गिर जाती हूँ। और गिरने से मेरे क्या हुआ है, पिछले साल दो बार पैर टूट गए। तो ये चीज़ें हैं। मेन आ जाते हैं मुद्दे पे। मुद्दा क्या था मेरा? मेरा मुद्दा ये था कि आज गई हूँ छः बजे डॉक्टर के पास और मैं अकेले ही गई थी आज, कोई भी नहीं गया था। बारह घंटे की जो सच है ना वो आपको बताती हूँ। बहुत अच्छे से पहुँच गई मैं, साढ़े आठ में मैं पहुँच गई थी। मेरा नौ पौने नौ तक एक टोकन मिलता है, मतलब एंट्री होती है आभा कार्ड से ना, कुछ कुछ वो करना होता है, ओटीपी वगैरह, वो लेके तब आपको डेट डलेगा और पर्ची बनेगी। तो मेरा लास्ट टाइम पर्ची तो बनी हुई थी, अपॉइंटमेंट था, तो इतनी प्रॉब्लम नहीं हुई। बट आज मेरा क्या था कि मुझे पर्ची बनवाना था और नया पर्ची बनवाना था, एक पूरा फिल हो गया था। तो एक नया पर्ची भी बनवाना था, डेट भी डलनी थी और मतलब डॉक्टर को दिखाने के लिए उनसे टोकन भी लेना था। तो वो भी मैंने करा लिया अच्छे से, ऊपर पहुँची। मेरा था सोलवा नंबर। वहाँ पे भी एक टोकन लेना पड़ता है, वो सब मैंने कर लिया था। एम्स की बहुत लंबी प्रक्रिया है, प्रोसीजर उसका बहुत लंबा है, तो वो सब चीज़ मैंने कर ली थी। वहाँ पे सोलवा नंबर था। सात आठ नंबर में ही डॉक्टर ने ना क्या किया छः सात नंबर अच्छे से देखे, उसके बाद एक जूनियर डॉक्टर उनके पास दस मरीज़ लेके आ गए अपने रूम के। सारा वो हिस्ट्री वगैरह लिख के आगे क्या उनको करना है उस चीज़ के लिए उनके पास ला रहे थे। जो मेरे डॉक्टर हैं वो वहाँ पे प्रोफेसर उनको बोलते हैं, वो सीनियर है बहुत ज़्यादा, तो उनके पास ला के तो वो दस जो लाते थे तो उसमें समझो ना दो घंटे बर्बाद उन डॉक्टर के। और ये डॉक्टर इतने अच्छे हैं कि एक पेशेंट को कम से कम मान के चलो आधे घंटे से ऊपर देखते हैं। तो आप दस को समझ लो कि कैसे उन्होंने पूरा सुना होगा और उनको सजेशन दिया, ये दो वो दो, ये करवाओ वो टेस्ट करवाओ। तो इन चीज़ में ना मेरा समझो दसवां नंबर आते आते एक बज गए थे और मेरा नंबर आते आते बज गए थे साढ़े तीन। साढ़े तीन बजे जाके मुझे ये तसल्ली हुई। मैंने मामी को भी कॉल आया था मामी का, तो मैंने बोल दिया था मामी को कि कम से कम ढाई तीन बजेगा जिस हिसाब से चल रहा है। मैं गेट पे बैठी हूँ, पंद्रह अंदर है और सोलहवां मेरा है, तब तक वही घुंघराले वाल वाले डॉक्टर फिर से आ गए दस जने को लेके। समझ रहे हैं आप लोग? तो वो फिर दस जने को पहले वो देखने लगे, उनको समझाने लगे, <clears throat> उनको क्या क्या करना है वो सब करने लगे। तो ये चीज़ें ना बहुत बेकार लग रही थी और मेरे से बैठा भी नहीं जा रहा था आज, पता नहीं पीठ और पेट में भी दर्द हो रहा था, कुछ तो भूख के मारे था। तो चलिए वो सब ठीक है। आप लोग भी कहेंगे कहाँ आंटी सुना रही है, कौन सी बातें गाना गा रही है, और ये सब तो होता ही रहता है। सच में ये सब होता रहता है, ये सब नहीं सुनाऊंगी। हुआ क्या, डॉक्टर ने क्या कहा, तो मेरे सारे रिपोर्ट्स ठीक थे। उन्होंने बहुत सारे ब्लड टेस्ट आज लिखे, जैसे कि लिखा L F T, K F T, keratin और vitamin D, vitamin B twelve, T S H, ये पता नहीं दुनिया भर के, मैंने तो ये तो मुझे पता है और जो नहीं पता है वो भी लिखा, तो वो सब भी कराना है। एक फूक की जांच हुई पहली बार, मम्मी को भी हुआ था फूक का जांच, तो फूक का जांच भी हुआ है आज, वो भी करवा के ही आई हूँ मैं, इस वजह से थोड़ा लेट भी हो गया। और और मुझे उन्होंने बोला कि न्यूट्रिशन से भी आप मिल लो एक बार, और वो आपको डाइट प्लान वगैरह बता देंगे कि क्या करना है, आप कौन सा दूध पीते हो, क्या फल खाते हो, कौन सी सब्जी, कितना तेल, ये सब, क्योंकि वज़न पे काम करना है और आपका थायराइड पहले ठीक करना है। थायराइड मेरा बहुत बढ़ा हुआ आया है, थायराइड मेरा आया है नाइन पॉइंट एट आया है, तो ये बहुत बढ़ा हुआ है, मगर थायराइड को भी अभी वो नहीं देखेंगे, कहेंगे बस इसी योगा वगैरह से और कुछ यहाँ का मसाज बोला है, वो करना है। तो वो सारा डाइट प्लान भी लेके आई हूँ। तो इन सब चक्करों में ना, कभी यहाँ, कभी वहाँ, कभी माइनस वन, कभी फिफ्थ फ्लोर पे करते करते और धीरे धीरे चलना होता है और लिफ्ट से ही चलना होता है, वेट करते करते वहीं पे, वहीं साढ़े चार हो गए थे। निकलते निकलते पाँच हो गए और आते आते सवा छः हो गए। सवा घंटा, डेढ़ घंटे का रास्ता है हम लोगों का। तो यही सारी चीज़ें थी आज का। और रिपोर्ट जो देखी ना उन्होंने, सब कुछ उनको ठीक लगा। ब्लड में इतनी सारी प्रॉब्लम्स है, सारे ही अलग उस बोल्ड बोल्ड उसमें लेटर में है है ना। जो सही रहता है वो नॉर्मल लेटर होता है, अल्फ़ाबेट होते हैं, और जो नहीं होता है अब नॉर्मल जो होगा ना वो होता है बोल्ड। तो उनको कहा कि कोई बात नहीं, अभी इसको छोड़ते हैं, अब आगे जांच कराइए फिर। तो मुझे नेक्स्ट वीक और जाना है, वो बताएंगे कि कैसी दवाइयाँ चलेंगी आपकी। फूक की जांच भी थोड़ी सी गड़बड़ आई है, और फूक की जांच बड़ी अलग होती है। फूक मारने को बोले ना, अजीब से ही मुंह में डाल के कहते फूक मारो, मुंह में डाल के फूक कैसे मारेगा इंसान, समझ में ही नहीं आता। चलो वो भी एक प्रोसीजर होगा। अब इतना ही बोल ली ना, मैं थक गई। तो आप लोग बताना कि आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। मैं अकेले गई थी और मैंने सोचा कि आप लोगों को बताऊं। बाकी मेरी मेडिसिन भी लिखी है उन्होंने कि एक हफ्ते तक आप ये खाइए। खांसी के लिए मैंने बताया है कि खांसी तो इतना हो रहा है ना मुझे, मैं कल रात को भी तीन बजे सोई हूँ, फिर हॉस्पिटल जाना, फिर मन नहीं कर रहा था जाने का, फिर भी गई हूँ। और आज तो अच्छा हुआ कि वो डॉक्टर मंडे और थर्सडे ही बैठते हैं, तो तुक्के से ही, ये मुझे याद नहीं था सच बताऊँ तो, वहाँ तुक्के से ही पहुँच गई और भगवान ने मुझे पहुँचा दिया। और आज काम भी हो गया और सब काम अच्छे से हो गया। गोलू का टाइम बर्बाद नहीं किया आज मैंने, तो इस बात की खुशी है, अकेले ही कर लिया। और मुझे लगता है कि हो जाता है अकेले, धीरे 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 आप बैठे रहो, हो जाता है। इतनी भी मैं वो नहीं हूँ कि मेरे साथ कोई चले, है ना। वो भी पढ़ाई करता रहता है तो नहीं सही लगता है। बाकी सब अपनी अपनी लाइफ में है, सबका अपना शेड्यूल है, इसीलिए मैं किसी को डिस्टर्ब नहीं करना चाहती हूँ। और इसीलिए आप लोगों को कैसी लगी आज की वीडियो ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, और नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं, भर भर के कमेंट भी करिए, है ना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे। सबका ध्यान रखिए, अपना भी ध्यान रखिए।